हेलो दोस्तों ओमनी सेंचल मैं आपका स्वागत है और आज आपके इतिहास के तीसरे दिन की टॉपिक है या टॉपिक वाई जो चल रहा है हडपा या सिंदु घाटी की सब्विता तो इससे जुड़े हुए कुछ खास प्रश्ण और उसके उत्तर को देखेंगे दोस्तों इ स्वाधियो जो है इसका पहला पाट है हडपा सिंदु-हाडी सेविता का उसके बात जो है कि दुस्ते पाट में दूसरे पाट में दोस्तों के हरह पाड़ता की आरती किसिती समादिक जीवन अ उसके बाद दार्मी के सिती राजनीती के सिती तो और प्यापार वानीजी से जूड़े हुए कुछ खास और जो भड़पा से पटा कि जो प्रमुक इमारते हैं वहां कि जो इस्ट्रक्चर है उससे समद्धित जो वीडियो के दूसरे वीडियो में होगी तो इस वीडियो में सिर्फ उन अस्थलों को हड़पा के जो खास प्रमुक अस्थल है जहां पर खुदाई हुए उनसे उनसे जुड़े वह सारे प्रश्न उत्रकोष्ट में सामिल किया गया है दोस्तों इसे शुरू करने से पहले आप से निवेदे नहीं कि आपने चैन को सब्सक्राइब करें और अधिक असी प्रश्न को लिया गया है तो जिसमें देखिए अब बहुत इंपॉर्टेंट है कोशन वाइज है तो कोशन वाइज है और टॉपिक वाइज तो है ही सिंदुघाटी की सब्सक्राणा है तो पहला प्रश्न है सिंदुघाटी की सब्सक्राणा है यह जानना बहुत जोर सब्सक्राइब करांची से लहौर तक रिल्वे लाइन बिछाने के लिए उन्होंने इटों की बहुत जुरुरत थी तो इसके लिए उन्होंने कुछ चण्ड्रों का हृप सबता के जूडर हुए कुछ जो खंडर थे उन्हों कंड्रों से वे इटे ले रहे थे लगतार ले रहे थे तभी इसी दवरान उनको पता चला ठीक है लेक्शन हडपा सभता की खोज सबसे पहले कहां की गई तो यह पकिस्तान के पश्मी पंजाब के मूंट गुमरी जीले में तो मूंट गुमरी जीला है तो वहां की गई है जो कि मूंट गुमरी जीला अब साहीवाल के जीले के नाम से जना जाता है और यह रावी नैदी के 25 पर है नेएक्ट है मुद्त 4े समय में रॺमी में 301 कोट सरपं किस से नहीं कीया था तो राहй वहादूर ते नाम सहनी थे इस फ़योने ने था या टे शानी एक राड़ी तो यह संनी है तरहा आज है यह घौ yけ वहादूर और में वहाद यह यह कि उस समय निर्देशन में जो पुरातवज्चन विभाग के महा निदेशक थे वह सर जॉन मार्सल थे तो उनके निर्देशन में निदेशन में इस भी में जो राय बहादू थे राय बहादू दयारामसाहनी उन्होंने इस अस्थान की खुदाइक की ठीक है अगले साली किया गया था जौन मार्सल के हैं निर्देशन में किया गया था तो ये 1922 में हुआ था और जब फिट हो गया जॉन मार्सल ने उन्सेट चौवीस इसवी में जो खोषना किया कि मतलब इन अस्थानों पर रपा सब्टा नाम की कोई संस्क्रीती दभी हुई है उसके वाद कि मोहन जोद्रों कहां सी थे तो पकिस्तान के सिंधु प्रांथ सिंधु प्रांथ है सिंधु प्रांथ हो गया सि लरकाना जीले में लरकाना जीले में इसमें पाया गया मखान जुड़ों suis इसमें जो के बना उस था तो बाउस के समय इष्टान का पता चला है तो बाद सम्क्द खोड़ा गया तwalचला कि मोहन जोड़ों एक संस्क्रीती है और इसके बाद है सिंदु घाटी सभिता के छे परमुख नगर कौन-कौन से हैं, तो सिंदु घाटी सभिता के छे परमुख नगर है, यह हडपा एक नंबर में है, सबसे पहले इसी खुजा गया था, नेक्स्ट जो है, बहुं जो दड़ो है, उसके बाद चनु दड़ो है, चनुदड़ों के बाद जो है लोथल है और लोथल के अधकाली बंगा और उसके अधक बनवाली तो यह थे प्रमुक नगर इसके लावा ही बहुत सारे नगर खोजे गया है ठीक है अब है सिंदु घाटी सब्टा का विस्तार कितने चेत्र फल पर है तो यह बारा लाख निन्यानुए है जार चेसो बर किलो मीटर का यह बहुत बड़ा चेत्र था अलाकि हरपा जो है पांच किलो मीटर के आज मतलब की रेडियस में था फैला हुआ लेकिन जो यह है पूरा टूटल सिंदु सब्टा चुकि धीरे धीरे करते हुए पूरा खोजा गया तो मतलब लंबा चुड़ा अभी अब देख जो है यह है बारा बारा लाक निन्यानुए च्छो सो बर किलो मीटर में तो बहुत हो गया यह बहुत बड़ा चेत्र है यह अभी कहां कहां से जानने के प्रश्न पर आते हैं कि कितने कि दूर तक फैला वा था तो देखिए 10 नंबर में सिंदु घाटी की सब्टा कि सबसे पूर्वी अस्थल तो सबसे पूर्वी अस्थल था वह कौन सा है तो आलमगीर था आलमगीर यानि जो की मेरट जीला है यूपी का ठीक है उत् पूर्वी था सबसे सबसे ऊतरी अस्थल तो यह मानदा जीला मानदा है जीला है जीला खुनूर है जमू कस्मिर में एकिए मान्दा है जो इस उत्री स्थाल सिंदु घाटी की फिछ सिंदु घाटी की स्थाइड खजिनी स्थाल यह है भगत राव खतराव है कि दो सिंदु काती सब्सक्राइब आकार है वह ज़ो बारा लाक निन्हाना याप छोसु खाज यह चेत्र है यह त्रिवुज आकार का है तो त्रिवुज आकार लिये हुए बनाये हुए है सिंदुगाटी की सब्विता ठीक है उसके बाद जो यह सब्विता है यह भारत और पकिस्तान में अधिकांस जो है पकिस्तान में भारत में बहुत कम हिसे है है a ठीक है बहुत कम स्थान है भारत में अधिकतर जो जो आफ है वूह फोज है फ़ी पकिस्तान में तो दोस्तों इसमें जो है पंजब पशन्यूक्त-पश्मीर के भागवेगरा है तो यह थे कुछ खास जो है अस्थान उसके बाद दिखिए उन्हें 31 में सिंदु घाटी सभेता के तिथी क्या निर्धारित किया गया तो यह जो किया गया चांश से 1750 इस्वी पुर्व कर बीच का जो है यह किया गया था और अंश्यवाद यह जों मार्सल के उस समय थे और यह गवल मार्सल के पर्यासों से यह जो तिथी निर्धारित की गई है अब है नेक्स्ट रिडियो करबन त्यथी रिडियो करबन इसको कारवन 14 बिकाथे है तक का अब दोस्तों की सिर्फ मतलब जॉन मार्सल दोरा या कारवन फोटीन ही नहीं है इसको इसको यह बारे में जो है जो तिति यह भ्रामक है और कोई एक तिति पर मतलब कई बिद्वान कई जो है तितियां दी है तो देखिए जैसे की अर्नेस्ट मेक के वह 28 308 009 005 जो है मानते हैं इसकी काल है पिर है माधो सो रूप बत्स जो है वह थीयोफ थीपर नीच बताते हैं इसके बाद मार्टिम बिल्स तो से सट पन्दरासों बात आते हैं फ़ेर सर्विस जो है विद्वान है और यह दो हजार से पंदरा सो इसी पूरूप के बीच का बताते हैं लेकिन दो अब जो याद रखेंगे यह 350 बाद पचास जरूर याद रखेंगे बाकी सब कोई माईनी नहीं रखता है लेकिन जानने के लिए आपको मैंने बता दिया है अब देखिए नेक्स्ट है लक्षवन और लक्षवन शुरूप और राम चंद्रस जो है वह सिंद्धू घाटी की सभएता और बैदिक सभएता दोनों का निर्माता किसे मानते हैं तो यह आरे को मानते हैं यह बहुत इंप्रोटेंट हो जाता है कि कौन है सिंदू हाटी सभएता कब वास्तिविक निर्माता है व और आरडी बनरजी ने जो है सिंदोंक किस Quality को निर्माता ध्य गया है माठी बीलर ने सिंदु और द्रार को बता रहे हैं कि तो इह चिंदु नमर में हड़ो पास 10 नदी के तटपर था तो यह रावी नदी के फाये तर फर 11,20 नबर में 10 सबसे पहली जनकारी देखें वहां 24 में च्शे अनुपाद 6 का कि मतलब 6 अनुपाद 6 कि दो पंग्तियों में निर्मित कुल बारक बारक अक्षाओं वाले एक अन्नागार का अफसेस मिला तो अननागार मिला है हडपा में मिला यह तो मैं मिला है याद दखेंगे और इसमें है कि दोसों यह जिनका चेत्रफल जो है चेनुपाच्छे का तो पंक्ती में मिले हैं रूम मिले हैं अन्नागार के तो यह इनका टोटल चेत्रफल था मेलें może तो झन स्नेकों आःशिक सत्व कस सबतों यह इस नेंचेंगेस सनाथ सब्सक्राइब है और जिन में से उत्रीं पंक्ती में जो हैš उत्रीं पंक्ती में चैना सबीना की और दक्षिनी पंग्ती में जो है आठ मकानों के जो है अफसेस प्राप्त हुए तो यह एक तरह के श्रमिक आवास थे ठेके 15 मकानों के जो कि दो हिस्टों में थे उत्तरी साथ और दक्षिन साथ में आठ माकान थे फिर अच्छबिस नंबर में है अपास थल से प्राप्त पूछे गए हैं और पूछे जाते रहे हैं जिसके अलाबा भी बहुत सारे प्रस्ट जो है आपको तुम्हें बता रहा हूं लेकिन इन बातों को रखना याद बहुत ज़रूरी है तो ध्यान से सुनेंगे हरपास अस्थल से जो प्रातात्विक प्राप्सेस मिले हैं वह ए तो याद रखिएगा मचवारा के चितर बना हुआ है दूसरा है जो संख का बैल भी पहला है तो संख का बना हुआ है पीतल का बना इकका यह तो के जित्ताकार चबुत्रे जिनका उप्योग जो है संभवता फसल को दवाने के लिए किया जाता था ठीक है उसके बाद संसकार में तीन तरह के वो लोग काम करते थे तिन तरह से पुर्ण समाधिक था ठीक है दूसरा जो था दास संसकार था और के दूसरा और तीसा जो तर आन्सिक समाधी करण तो समाधी और तास अंसकार यह तीनों थे तो जैसे कि पून समाधी में क्योंता था क्या कि समपून सब को भूमी में दवा दिया गता था जो कि मुश्लिम धर्म और इशाय धर्म में यह किये जाते फिर आंसीख समाधी यह था उसमें पासू पक्षियों को खाने के लिए खाने के बाद बिशेशका थो जो बशता था इसको दफना दिया था जैसे क्यामने महणजोडाड़ो फिल्म जो ऑया था उसमें तिखाया गया है कि जो पर्मुक्त प्र Peja Mauda के। के उनònकस तो इसको बोलते हैं आंसिक समाधी लेकिन दास अंसकार में सब को पूर्ण रूप से जला दिया था जो कि हिंदुयों में बेसेस का रूप से अभी भी इसका प्रयोग हो रहा है उसके अलावा लोथल में दो विक्तियों के जो एक साथ मिले हैं मौन जोड़ों के अंती मस्तर से जो है हमें कुछ सामुहिक नरकंकाल ही मिले जो कि विदेशी आकर्मन के और इसारा करते हैं तो यह कुछ खास बाते थी और यह जो समाधी आर थाटी सेवन है इसको नाम दिया गया है हडपा में सामानने आवास छेत्र थे उसके तक्चिन में विदेटान पाया गया था तो उसी को नाम है समाधी आर थाटी सेवन नाम दिया गया है किस्थान का हडपा की 28 नंबर में है महञ जोड़ों कि सवर्फ हुए टो 1922 में हुआ है मैंने बताया थापको नंबर में हैं मौन जोड़ों किस नधी किनारे स्थीत हैं तो सिंधु नदी के दाहिने किनारे पर इस्थी था यह हडपा में हडपा को जुड़वा रधानी किसे कहा है तो मोहंजोदाड़ों को कहा गया जुड़वा रधानी यह 483 किलोमीटर जो है दूसरे से फिर भी इसको पिकट महोदे ने इसको जुड़वा रधानी कहा है तो यह बहुत ख वह इसके बारे में दूसरे वीडियो में बात करेंगे क्या स्ट्रक्शर था कि इतने लंबाई चुड़ाई थे तो अन्नागार थे तो इसके बारे में भी दोस्तों हम लोग बात करेंगे है तो अन्नागार कि को मैंने बात किया औह Cinema में से बार में तो इसके पार में दिटेल में बैसे होगी से इस Angels L excess आल नंबर में आट transition है कि मौन जदरो के परिती मिभाग में मोर्ण ज़ों के प्षंवी भाग में जो इसके तो से जिले को अग टो उसको त्रक्रीच कहा जाता था तो मुझ्चअजओडो के पश्मी को éénशन गजाता था तो यह तुप टीला कहा तो यहां पर हुआ था कि कुसान सास को नेक निर्मान करवाया था ठीक है यह जगह इसलिए तूप टीला हो गया बाद में तो कुसान सास को दोरा एक निर्मान करवाया था है इसका उसके बाद है महां जोड़ों से प्राप्त प्रमुखव से क्या क्या थे तो कुम्भकार जो है कुमहार के इच्छा भट्टे मिले हैं जिस पर बरतन वेगर बनाया आते होंगे ऐसा अनुमान है फिर सुटी कपड़ा मिला है यानि कॉटन का कपड़ा का इस्तमाल उस जटनारी के मूर्ती जो कि मघडर की सबसे टि अनुव लेकी मूर्ती और दोस्तों यह अ कईrich-n deaf-का बडरों सब्सक्राइब करें तो यह मोहनजदड़ों के दच्चिनपुर में 130 किलो मीटर दूर जो है यह चनुदड़ों नामा का स्थान था और चनुदड़ों की सरपथम की किया था गोपाल मजुमदार ने और गोपाल मजुमदार में 131 में इसकी खोज किया था इसकी से तो यहाद पूछते हैं गुडिया निर्मान हे तू जो है कर खाना के अप्सेस कहां से प्राफ्थ हुआ है तो चनुदड़ों से प्राफ्थ हुआ है इसके बाद है संस्कृति यह इसके आफ्सेस मिले यानि एक तरह से कहा जाकि प्राफ्थ हरपा संस्कृति के मिले यानि हरपा संस्कृति से पहले के जो अप्सेस चनुदड़ों से पाए गये हैं उसके बाद है नेक्स्ट है इसको जहान दखेंगे के चन्दुगा से ये मीलाओ उसके बाद सिंदुगाटि की सभिता में सवंदार प्रशाथन सवंदार प्रशाधन निकि जो आदमी लोग प्रमी रखते थे और शिविंग भी वगारा वी करते थे तो यह कुछ है खास बात है तो नेक्स्ट है 41 नमर में लोथल नदी किस नदी के किनारे जो है लोथल ज्यंग मैं तो यह भोगवा नदी किनारे था और बोगवा नदी यह सब कुलने गुजरात में हैं और सागर बाला एक नामा के गाउं था उसी कि समीप यह लूथल था ठीक है और यह हमादाबाद में पढ़ता है गुजरात में लूथल की खोज सरपथम कि इसने किया था तो लूथल खोज जो है सरपथम जो है पाश्मी आसे के साथ तो सबसे में बन्दर का यह था इसके बाद 40-44 नुमर में लूठल से प्रापत से एक सालने हैं कि अ और वासान अँख करण के बाद जो है चावल है चावल मिला याद रहे हैं नतिख lip चावल से मिला ऐस पारेस मेस की महरे है गोड़े की जो है सनसे कहा स però में से पर connects 4 अब कई छोड़ा सकते हैं गोड़ा में हैं तो नीट्ञ बंदरगा इस्थित था तो अईसा तो नहीं कि लुटल बहुत बढ़ा चेतर था तो वहां पूरवी भाग में यह था लुटल के बुझो है पूरवी भाग में बंदरगा था और जिसका आकार था बंदरगा का 3.3 मीटर गहराई था उसके बाद जो है रोपड अस्थित है तो यह रोपड पंजाब में था इस्थित 17 नदी किनारे जो है रोपड जीला है था वहीं इस्थित था रोपड अस्थल और इसकी खुदाई जो है रोपड से बीच यकदत सर्वा ने किया था और त से प्रमुक अफसेज क्या है रोपड से प्राप्त जो प्रमुक अफसेज क्या है यहां नि वहां से क्या-क्या प्राप्त हुए तो मीटी के बरतन प्राप्त हुए आभूशन प्राप्त हुए और चट फलक प्राप्त हुए और तामबे की कुलहारी प्राप्त हुए तो इ तो यह प्रस्ट कर पूछा कि काली बंगा का रगा काले रंग की चुरियां को काली बंगा काता है जो महुंजोद्रो का जो अर्थ है मृत्को का टीला तो यहां पर भूल गया लेकिन यहां याद रहें अर्थ आया तो काली बंगा काले रंगे चुड़ी तो मृत्को का टीला तो यह कुछ खास बाते थी उसके आवन नबर में काली बंगा कहां इसीत है तो यह देखिए गंगा नगर जीला है और जो कि घंगर नदी किनारे और है और काली बंगा और राजस्थान में तो पूछा जाएगा प्रस्ण की काली बंगा किस नदी किनारे है तो आपको बताना होगा कि घंगर नदी किनारे तो याद कर लिए इस बात को काली बंगा जो घंगर नदी किनारे इसलिए मैंने बार इसी तरह के प्रश्ण पूछे गए हैं उसके निर्माता के संबंधे और उसका कैसे कैसे पतन हुआ इससे बी जुड़ा कुछ प्रश्ण आते हैं काली बंगा कि खुदायों नियुक्त तीरिपन में किस ने किया था तो बीवी लाल जो है यहां पाई गई तो इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है ये काली भंगा और पड़ा-कलपा संस्कीति जो है कोड दीजी से पाई गई है तो दो बात दो याद रखेंगे अब झाली भंगा और कोड दीजी से पाई गई है कि अध데 अध diesen धरों कभी थो फसा था इसमें जो Bley ने उनेम पर पताया है आपको देखी लाएगा 54 में काली भंगा के भाभनों में किस तरह के ईटों का परयोग किया गया है तो कच्छी औटों का परियोग किया गया ठिक्स дела कप परियोगा इसमें इसमें यह कच्छी दोस्तो तीक अइसे तुलीन जो ने ऑदीक अधार को होते थे सब तो यहां रास्य लापता म से उसका कार है ि नाली और कोम में पक्की शसे मिले कि नकासी डान एंटों का प्रेयोग यहां काली बंगा में ही किया जए बातों के ध्यान रखेंगे पच्पन नंबर में प्राक हड़फा जो सबनेता है प्राक खरपा संस्क्रीत के जूते हुए आग लघा सी तो काली वंगा से है टो दोगा मैं उलटकर मूचा है ताकि ध्यान के anna नमबर में नमबर में कान अन प्रमुक्षिस क्या क्या है तो लगु परशान उपकरण मीला है मानिक के मिला है जो होएश किमती वी कि वह था है मीटी के मन के मिले है और है देखिए संक है क्वाते कांच ही कांच मीटी के छूडियां है तो यहां से मिली तो देखिए आज महीं जो चूडीयां खूब पहनते पूरे पूरे हाथ में रहते हैं अब पिक्चर वगरा में देखा होगा या फोटो वेगरा कहीं में अब देखें होगे राजस्थान में जो है इस तरह के है सजावत आज भी किया जा रहा है उसके लाद खिलाउना भी गाड़ी के जो है यहां से खोज जो है उसके खोज जो सरबतम दो चौण सट में जैपती जोसी ने किया था खोज जो सरबतम ठीक है और यहां से भी मिले घुड़े के जो अफसेस मिले हैं तो सिंदुगाटी सब्धा के पतन के अफसेस सिंदुगाटी सब्धा के पतन के अफसेस कहां से परि कोटरदा से प्राप्त प्रमुख अफसेस क्या क्या है तो देखे घोड़े के अफसेस यहां से मिले हैं और एक अनुखी कब्रगा भी मिला तो यह तरह से इंपोर्टेंट हो जाता है यह पूछे जाएंगे तो आपको बताना होगा आलमगीर की खोज प्राप्त अफसेस क्या क्या है तो आलमगीर से प्राप्त अफसेस हैं वो तो मीटी के बरतन और मन के और बिंड है तो कुछ खास नहीं है लेकिन फिर भी याद रखेंगे चुकि यूपी से जुड़ा हुआ है और रंगपूर किस नदी के नारे यह भी खड़पा सिंदु खाटी सबिता काय का स्थाल है तो यह मादर नदी के समीपी स्थित है और रं पर को Tomious Alors High कि तो यह रंग राद शर्व ने किया था तो सभी लिए तो याद हो जाँगा कि रंग पुर्पूर भाप्षये शाल है जो इसके अत्रीक जो है सबसे इंपोर्टेंट है धान की भूसी के धेर तो आप इसको याद रखना हो कि रंगपूर से धान की भूसी के धेर मिले हैं क्योंकि प्रश्ण परिच्छाओं में पूछे जा चुके हैं अब इसकी देखे कि 68 स्थली कौन सी अबस्था के साच्छस ब्राप्त होते हैं तो उसके बाद बन वाली बादब देखेंगा कि थी तो यह भी पॉट्ट्ट है जैसके काली भंगा वॉट्ट रहा बन्माली ठीक तो बन्माली की खोच जो है रविंद्द सुष्ट ने purity .74 में किया था ठीक है बन्माली होग और यह हर्याना में और बन्माली बन्माली कितने संस्कितियां के सक्ष्षबाफ्त में हैं तो ह है बनवाली में और काली बंगा दूही जगह और कुटीजी में तो इंडिया में यह तो बनवाली हर्याना और कालीबंगा राजस्थान तो प्राख्रपाई हो गया अब अगेस्थान के अप्षेत चला गया कोड़ दीजी तो वहां भी प्राख्रपा के सक्षे प्राप्त हुए हैं नेक्स्ट है खत्तर नंबर में बनवाली से प्राप्त अफसेश क्या क्या है तो अच्छे किस्म के जौ या देखें जौ मिले बन क्राल के हैं ताबे का वानाघ्र है और हल अकरितीके जो है खिलमे याद करनेलियिके बनी से अब इस अधिन्स की अच्छे किस्में के जाए तो आड़ति है अरट है जिए कर यह देखिए और कम कॉत्तर है तो को ऑखत्या च्छा दखें के जो हैं मन के युक्तर सब्सक्राइब करें लिए इसमें पुछा गया तो फिर नेक्स्ट देखिए इसमें अली मुराद यह अस्थाली है और इससे प्रपामुख है जो अफसेस मिले हैं वह मीटी के बरतन कार्नीलियन के सब्सकाइब कि तो देखित है तो दासक नदी किनारे स्थीत है यह डक्षिनी बेलुची इस्तान में सबसे आप जानते हैं सबसे पच्मी अस्थल है तो यह याद रखिए उसके बाद 14 नमर में सुथ कांग डूर की खोज जो है 1927 में किया गया है और लेस्टाइन द्वारा तो और लेस्टाइन ने किया है सुथ कांग डूर की जो खोज उसके बाद अब 2 नमर में 9 संस्कीती के परिपक ववस्था का अवसेष कि अस्थल से प्राप्ट हुए है तो यह देखिए मनुस्य के अस्तीराक से बारा बरतन इंपॉटेंट हो जाता है मनुस्य कर्हां से बारा बरतन ्षी है दिन ध्र сделали शांएज जबान के सब्सक्राइबस सब को शोड़ दें तो यह सब सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब क्यों ऊपर वाला प्याद रखना कोड़ दीजी कहा रहिसे तो मुने बताया थे जो कुछ कि नियुका कुर नाम n u हुझ तो अन्हीं किया है कि एक उव्य क्या कर्दिश हुआ यह में कोड़ी जी केली खोड़ाय में सनवabel ही हो पाैँ खोज होज दोढ़के फजल आवमध खान के दौड़ा किया गया बसके बाद कौर्ट दीजी के कौन सी अवस्था कि अवसेश मतलब महास़ प्राप्त हुए हैं तो प्राख घ्रपा अवसेश प्राफ्त हुए तो मैंने बताया था कौई दीजी, कालि बंगा और तो मैं इंपोर्टेंट है तो अब उसके अलग से पढ़ लिजेगा ठीक है धौलवीरा के बारे में कुछ अब बचे हैं जो इस चाप्टर में हड़पा यानि सिंदु घाड़ी सविता में पचे तो उसमें विसे सी इमारतों के बारे बताऊंगा जिसमें की ब्रेत असनानागार है सभाभवन है ठीक है उसके बाद जो है वहां के मतलब लोथल के बारे बंदरगा के बारे में बता ही दिया है और उसके हड़पा के जो लीपी थी कैसे लिखी जाती थी और कितने चीन ने पाए गए हैं फिर मुहर के बारे बताएंगे मुर्तियां है उसके बाद हड़पा स जानना चाहते हैं कि कि आगे इस वीडियो में नेक्स्ट वाले वीडियो में क्या थो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों तक इसे पहुचाएं और दूस्तों यह डूखने वाली नहीं है और जो भी इस क्लास को छोड़ेंगे तो बाके में वह बहुत कुछ छोड़ पाएंगे तो ऐसा नहीं करें तो इसे जरूर से जरूर इसे देखें और धीक स्यादिक इसे फैलाएं दोस्तों इस वीडियो में ही तक धन्यवाद